हिट अन्रन केस को लेकर के लगातार दूसरे राज्यों से अब खबरे आना शुरू हो गई है और बस चालकों का गुसा भी सडकों पर नजर आ रहा है लेकिन उत्तर प्रदेश में बस चालक इस समय क्या सोच रहे हैं क्या वो प्राण प्रतिष्ठा में अपनी योगदान दे क्या प्लानिंग है जी आप बताएं कि आप लोग समय क्या सोच रहे हैं हिट अंडरन केस को लेकर की मैं हिट अंडरन कानून को लेकर जो पहले जो हमारा इस्टेंड था हम आज भी उसी पर कायम है हमने आपके चैनल के माद्धम से आधरणी प्रधान मंत्री जी से अपनी गुहार लगाई थी और आधरनी ग्रह मंत्री जी से भी और केंद्री भोतल परवान राजमान मंत्राले नितिन गटकरी जी से भी गुहार लगाई थी इस कानून को वापस किया जाए तो जैसा कि मैंने बयानों में सुना था ग्रहसेचियो अजय श्रीभल्ला जी ने उसको प्रवाद से तगित करते हैं मेरी मां का आपके चैनल के माध्यम से यह है कि जब तक सभी ट्रेड उनियन से ट्रांसपोर्टरों से बात न कर लें सरकार बुलाएं जैसे सबसे बड़ा संकटन जो ट्रांसपोर्ट के संकटन है वह हैं बारती परिवान मजदूर महासंग हैं इस सबी संकटनों से बुलाएं और इसे बात करें चालक सम्मर्ग से बात करें बात करने के बाद ही इस कानून में जो संसोधन सरकार करना है कि इनके हितों के लिए जो चालकों के हितों के लिए कार करना चाहती के सरकार उसमें करने करें तो मेरी मांग है कि पुराना कानूनी प्रभावी रहे और लागों न किया जाए फिलाल हम सभी लोग जितने भी हमारे करमचारी हैं हमारा चोगी लख्णों से जुड़े हुए है अयुद्या दाम हमारे भगल में है हम उसकी भगवान राम की प्राण पतिष्ठा बाइस तारीक को होने जा रहे हैं एक उत्सव का म सभी करमचारी सात्यों की जो हमारे बाहर से भी तीर्द्यात्री देश से आएंगे लख्णों आने वाले हैं और या प्रदेश के जो लख्णों होकर रहे जितने भी हमारे स्रत्दाल होंगे उनके सेवा के लिए जो भी होगा चाय पानी की जो बेवस्ता होगी उनको जाने से वारता के बाद जो भी निर्ड़े होगा उसके लिए हम आगे आपको सूचित कर देंगे पूर रूप से सरत्दालों की सेवा में तत्पर हैं इसके बाद ही कोई अंदोलन या किसी प्रकार की बात होगी अभी कोई मैं बात नहीं है और जो यह अपवाप हाई लिए इस पर लग गयह हैं रामलला की प्रांपर्तिष्था में और उसी में वे बजी रहेंगे और इसके बाद जब कानून में को लेकर के वारता बलाब करेंगे और विचार वी मर्ज करेंगे जैसा भी आगए होगा उसकी रणनीती बनाएंगे तब्विशमनेले iteration पुट लोकल 18 झाल झाल झाल